दिल पे रख कर हाथ कहिए थाली बजाने से क्या मिला सो में नब्बे डाक्टरों को कोई नस भी था मिली फिर कहिए थाली बजाने से क्या मिला सिर्फ उद्योग पतियों को बैंक से कर जा मिला गरीबों को भी पती में भी ना मिला आटा ना चावल मिला संख बजा कर भीर को जूटाया गया दिन भर घर में बांद रहने का क्या फैदा हुआ सब को घर में रहने की हिदायत मिली लेकिन मजदूरों की कमाई तो मारी गई इस पर न कुछ सोचा गया सरकार की तरप से ना कोई सहारा मिला घर में रहने की सिविधा कब तक चले बिना काम मजदूरों का पेट कैसे भरे दिल पे रख कर हाथ कह ये थाली बजाने से क्या मिला बता दे की अब तक कहा जा रहा था कि कोरणा वाइरस हवा में जीवित नहीं रह पाता है लेकिन हखीकत में हावा से भी लोगों के इंफेक्टेड होने का खत्रा बना हुआ है बताया जा रहा है कि ऐसे में इंफेक्टेड व्यक्ति के आसपास काम करने वाले वैज्यानिकों वर डॉक्टर भी संक्रमित हो सकते हैं देश में गर डाक्टर नर्स मायूस और नासाद है दिल पे रख कर हाथ कई थाली बजाने से क्या मिला मेरी की यूनिवाइस्टीज की अलग लग लिबर्टरी के वैज्यानिकों ने पाया कि कोर्ना वाइरस हवा में करीब तीन घंटे तक जीवित रह सकता है जन्बरी में आया था पहला करोना यहां चाहते तो तैयारी करते रोकने का यहां लेकिन साहिब ट्रम्प के स्वागत में लगे रहे दिल पे रख कर हाथ कई थाली बजाने से क्या मिला नई श्टडी में सामने आया है कि प्लास्टिक और स्टेलिस स्टील सरफेस पर कोरिणा वाइरस काफी ज्याना दिन तक सर्वाइब कर सकता है यह खतरनाख वाइरस इन दोनों सर्फेस पर कम से कम तीन दिन तक जीवित रह सकता है टेस्ट कराओ, टेस्ट कराओ, साहब को इसके लिए भी गुजराती कम्पनी आदे आता रहा पैतालिस सव का टेस्ट कहां से कराए गजमजदूर भाई, ये भी स्विधा धनबानों को ही मिला गर में रहने की सिविधा कब तक चले, बिना काम मजदूर का पेट कैसे भड़े दिल पे रखकर हाथ कहिए थाली बजाने से क्या मिला बता दे कि इस वक्त कोरोना वाईरस से पूरी दुनिया प्रभावित है कुल 186 देशों में करीब 15,000 से ज्यादा लोग अपनी जान गवा चुके हैं, वहीं साड़े तीन लाग लोग इस खतरनाक वाईरस से इंफेक्टेड हैं करोना से देश कैसे लड़ेगा थाली बजाना छोड़ कर सोच को आगे बढ़ाओ अब समय आ गया है समाज में बैग्यानिक तालाओ एक जूटता बनाओ करोना से कोई न घबराओ दिल पे रख कर हाथ कई थाली बजाने से क्या मिला